Good morning, very very good morning सबको। आइए अपनी क्लास को हम आगे बढ़ाएं। Good morning, very good morning Shruti, Yash, Tarun Goyal. आपको हमारी वॉइस नहीं आ रही। Bhavna, Priyal, Harshita, very good morning. अपनी क्लास को हम आगे बढ़ा रहे हैं। लास्ट क्लास में मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस दिए थे करने के लिए। सबसे पहले बताइए आपने वो क्वेश्चंस कर लिए क्या? यश कुमार, क्या आप लोगों ने वो क्वेश्चंस किए जो मैंने आपको दिए थे करने के लिए? कर लिए सारे के सारे क्वेश्चन? कोई डाउट है बेटा किसी क्वेश्चन में अगर आपको पूछना हो तो? सर 112 में सरचार्ज की रेट क्या होती है? ये एक अजीब सा क्वेश्चन है, वैसे ही क्वेश्चन ही गलत है ये। इसमें 112 की इनकम पे 25% सरचार्ज लगना चाहिए। फिर वही आप क्वेश्चन गलत कर रहे हो बेटा। इधर देखो एक बार, जो एग्जाम्पल दिया था वो एक बार बता दो भाई, कौन सा एग्जाम्पल दिया था करने के लिए? ये वाला क्या, ये वाला करना है क्या? वैसे बता दूं मैं आपको, ये जो क्वेश्चन पूछ रहे हो आप, अगर आप ये क्वेश्चन इस एग्जाम्पल के कंटेस्ट में पूछ रहे हो तो शायद हो सकता है आपका क्वेश्चन सही है। यदि आप इन जनरल सेंस में पूछ रहे हो कि 112 पर सरचार्ज का रेट क्या होगा, तो बेटा ये क्वेश्चन गलत है आपका, क्योंकि सरचार्ज का रेट किसी पर्टिकुलर इनकम पे नहीं है, टोटल इनकम पे वो देख के लगता है। और हाँ, ये तीन तरह की इनकम अगर आपके पास आ जाए, कौन कौन सी, 112A, 111A और डिविडेंड की इनकम, तो आप मैक्सिमम सरचार्ज कितना ले सकते हो, 15%। चलिए आइए इस क्वेश्चन को कर ही लेते हैं, जब आपने सब बच्चों ने बार बार इस पे पूछा भी है तो आइए क्वेश्चन करते हैं बच्चों। इसका सॉल्यूशन मैं करवा रहा हूं आपको। बताओ भाई टोटल इनकम कितनी है? सर 40 लाख पे तो 112 है, 80 लाख के ऊपर 111A है और 350 किस पर है बेटा, बैलेंस पर है। टोटल कितना हो गया आपका ये? सर 120 प्लस 350 ये हो गया 4 लाख, 470 लाख या 4 करोड़ 70 लाख, एक ही बात है बेटा, ठीक है। अब इसमें आपके पास दो तो स्पेशल इनकम है, एक तो अंडर सेक्शन वन वन ए की इनकम है बेटा, जो स्पेशल इनकम तो है ही, साथ में इसके ऊपर जो टैक्स का अमाउंट होता है, सरचार्ज का अमाउंट है, वो भी कितना होता है मैक्सिमम फिफ्टीन परसेंट। दूसरा है अंडर सेक्शन वन वन टू, तो वन वन टू की हम बात करें तो कितना आ रहा है बेटा, वो उल्टा लिख दिया क्या मैंने, नहीं सही लिखा है, फोर्टी लाख। और जो नॉर्मल इनकम आपकी बताओ बेटा वो कितनी है आपके पास, थ्री फिफ्टी लाख। सबसे पहले जो फर्स्ट स्टेप है, उस फर्स्ट स्टेप में आप क्या करेंगे, देखिए बच्चों फर्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, आपको पहले टैक्स निकालना है। आप भूल जाइए सरचार्ज वर्चार्ज, नॉर्मल टैक्स निकालिए फर्स्ट स्टेप के अंदर आप, ठीक है। तो टैक्स निकालते हैं, बताइए कितना कितना टैक्स आएगा। इस पर लगेगा फिफ्टीन परसेंट टैक्स, इस पे लगेगा ट्वेंटी परसेंट टैक्स, और इस पे तो स्लैब रेट है। दस लाख पे टैक्स कितना होगा, तो ये आएगा एक लाख। फिर तो अब थ्री फोर्टी पर कितना आएगा, तीन सौ चालीस लाख का क्या हो गया भाई, तो वन करोड़ थ्री लाख क्या आ गया आपका। ठीक किया मैंने? हाँ सर आजकल आप ठीक करने लगे हो, हैं? ओके बेटा। और फोर्टी लाख का ट्वेंटी परसेंट, तो ये तो पहला स्टेप था जिसमें मैंने क्या किया, आपकी इनकम निकाली है, टैक्स निकाली हमने। अब लगाते हैं सरचार्ज। अब ध्यान से देखेंगे बेटा, सरचार्ज लगाने से पहले एक बात याद रखिए, सबसे पहले जो आपको देखना होता है वो क्या देखना होता है, सिर्फ और सिर्फ ये फोर सेवेंटी, इनको मत देखिए, मत देखो इनको। अब देखो फोर सेवेंटी आपको नजर आ रहा है, तो फोर सेवेंटी का मतलब क्या हो गया कि आपका सरचार्ज रेट कितना आना चाहिए, ट्वेंटी फाइव परसेंट आना चाहिए, ठीक है ना। मतलब जितने भी इनकम है उन सब पे सरचार्ज का रेट कितना होगा आपका, ट्वेंटी फाइव परसेंट होगा, चाहे वो कैसी भी इनकम हो। फिर अपने आप को रोकिए और फिर से अपने आप को रिवाइज कीजिए कि तीन इनकम अगर आ जाए तो उस पर ट्वेंटी फाइव को रिड्यूस करके कितना कर देना, फिफ्टीन परसेंट कर देना। ये तो रूल है बेटा। फिर सोचिए मैं कैसे बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको फोर सेवेंटी देखना है, फोर सेवेंटी पे टैक्स रेट कितना, सॉरी सरचार्ज रेट कितना आएगा आपका, ट्वेंटी फाइव परसेंट।
अब जो भी इनकम है इस 470 में सब पर कितना लगा देना, 25%। बट फिर रोकना और देखना अगर वो तीन इनकम आ जाए तो 25 नहीं, कितना लगेगा, 15 ही लगेगा, बस इतना तो रूल है। तो आप मुझे बताओ बेटा सब पर कितना लगना है, 25%। इसका मतलब क्या हो गया कि सर इस पर भी 25, इस पर भी 25, इस पर भी 25, नहीं सर इस पर 25 नहीं, क्योंकि ये कौन सी इनकम है, ट्रिपल वन ए, तो इस पर कितना हो जाएगा 25 रिड्यूस हो गया, कितना आ जाएगा 15%। ये आएगा आपका सरचार्ज बेटा, मल्टीप्लाई थोड़ी करना है, तो ऐड करना आपको सरचार्ज। तो कितना आएगा बेटा यहाँ पर 15%, 5% और 25%। टोटल लगा के ले आओ नीचे, 12 लाख का 1,80,000, 13,80,000, 8 लाख का 2 लाख, कोई बात नहीं बेटा, 2575000, तो टोटल हो जाएगा ये 1 करोड़ 28 लाख 75000। जो बच्चे लेट ज्वाइन कर रहे हैं क्लासें, मैं आपको फिर कह दूं बेटा, आप लोगों को कोर्स के बराबर आना पड़ेगा। मैं बाकी सब्जेक्ट की बात तो नहीं करूंगा क्योंकि वो पढ़ाता नहीं मैं, मैं तो इनकम टैक्स पढ़ाता हूं, तो अपनी बात करूंगा कि बाकी सब्जेक्ट में प्रॉपर आइए मत आइए मुझे इससे मतलब नहीं है। आप इनकम टैक्स में बिल्कुल बराबर आके चलिए मेरे, ना आगे भागना है ना पीछे रहना है। किसी वजह से भी आपकी क्लास छूट जाती है, एक्स वाई जेड कोई भी रीज़न है, पहली बात तो छोड़नी नहीं है क्लास। फेस टू फेस ना पाओ तो घर पे लाइव लेना ही लेना है। अब मुझे नहीं पता कितने दिन हम लाइव बैठेंगे, कितने दिन हम फेस टू फेस बैठेंगे, सॉरी लाइव तो बैठना ही है, कुछ भी गाइडलाइन आ सकती है, पर फिलहाल तो कह दिया कि अभी गाइडलाइन नहीं निकालेंगे हम, तो अभी तक तो है, मान के चलिए अभी आप फेस टू फेस चलेगी क्लासें लंबे समय तक। तो जैसे भी है, जो भी हालात रहेंगे अपने, मैं मेरी जो क्लास आपकी वो आपको लाइव ही लेना है बेटा, ठीक है। और अपडेट रहना है। किसी क्लास में हो सकता है आपको कम समझ में आया हो, कोई चीज़ आपके दिमाग में कुछ और चल रहा हो, कोई कंसेप्ट आपके पकड़ में नहीं आया हो, तो आज के आज क्लास अपलोड हो जाती है एप्लीकेशन के ऊपर। आप सब एप्लीकेशन में जुड़ चुके होंगे अभी तक तो, तो उसमें उस क्लास को फिर से देखिए डबल स्पीड करके, ताकि आप उस कंसेप्ट को आप बना बना के रखिए, ठीक है। तो अब लगा दो सबका टोटल।
प्लीज अनम्यूट करो, एक डाउट पूछना है बच्चे को। लो भाई अनम्यूट कर देते हैं आप लोगों को। लो भाई पूछिए डाउट।
हाँ। सर आपने मैक्सिमम बोला था कि पंद्रह परसेंट लगेगा, बट उसमें इनकम तो अस्सी लाख है जो कि एक करोड़ से कम है, तो उस पर दस परसेंट नहीं लगना चाहिए?
एक मिनट बेटा, मैं आपके इस डाउट पे फिर आता हूँ। बेटा ये टोटल लगा लो एक बार, वन करोड़ फिफ्टी टू लाख, सही लिखा ना मैंने? इसमें क्या जुड़ जाएगा आपका दस, जो कितना है फोर परसेंट, six one zero two double zero, one five eight six five two double zero. बहुत सारे बच्चों का ये आंसर था। हाँ जी, अब बोलिए बेटा एक बार फिर से, क्या बोल रहे थे आप?
अ, सर आपने बोला कि मैक्सिमम अपने पंद्रह परसेंट ले सकते हैं सरचार्ज ट्रिपल वन ए की।
बिल्कुल नहीं, one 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 two A, triple one A और डिविडेंड के इनकम पर मैक्सिमम कितना लगेगा?
Yes sir.
पंद्रह लगेगा। बिल्कुल सही, आगे बताइए।
बट सर इसमें इनकम अस्सी लाख रुपए है जो कि एक करोड़ से कम है, पचास लाख से पचास लाख से ऊपर है, तो इस पे
अच्छा, इसलिए कह रहे हो कि आप यहाँ पर दस परसेंट ही सरचार्ज लगना चाहिए, बोल रहे हो आप?
Yes sir.
तो इसका मतलब अगर यहाँ पर अस्सी की जगह अगर मैं यहाँ पर लिख देता बीस लाख, तो आप बोलते सरचार्ज लगना ही नहीं चाहिए, बोलिए ना।
Yes sir.
फिर आपके हिसाब से सरचार्ज लगना ही नहीं चाहिए। देखो बेटा, आपको फिर समझा रहा हूं मैं, सिर्फ आपके लिए। जब भी आप मुझे बताओ बेटा, सरचार्ज के जो रेट मैंने आपको लिखवाए थे, चलो चलते हैं सरचार्ज के उन रेट्स पर जो मैंने आपको लिखवाए थे। कितने गए भाई? वैसे सबको बता दूं, आज सबको लोहड़ी की बहुत बहुत शुभकामनाएं बेटा। jaipur में तो लोहड़ी नहीं बनती, हमारे यहाँ तो त्यौहार है बेटा बहुत बड़ा ही, पर फिर भी देखो इधर, यहाँ मैंने वर्ड क्या यूज किया था? टोटल इनकम यूज किया है, ठीक है। और टोटल इनकम का मतलब क्या होता है बेटा? ऊपर चलो सबसे पहले, फिर ये है बेटा आपकी टोटल इनकम। इन पांचों हेड की इनकम को बनाकर क्या बनता है आपका? इनकम बनता है, ये बोलिए ना। इसका मतलब ये जो इनकम है आपकी कौन सी? डिविडेंड की इनकम, वन वन टू ए की इनकम और ट्रिपल वन ए की इनकम, ये भी तो इन्हीं इनकम में शामिल है कहीं पर। चीजों को बिल्कुल सिंपल करके देखिए बच्चों, मैं बिल्कुल सिंपल करके बताता हूं आपको, ज्यादा आपको मैं घुमाऊंगा नहीं, क्योंकि अगर आपके कंसेप्ट में दिक्कत रहेगी तो बेटा फिर क्या फायदा, क्योंकि मैं यहाँ पर दस दिन तक लगातार क्वेश्चन बना सकता हूँ अलग अलग एंगल से, आप उसको सोल्व करते रहिए। तो इसका मतलब ये थोड़ी कि क्लास फुल फ्लैश चल रही है। आपको कंसेप्ट आना चाहिए, कैसा भी क्वेश्चन घुमा के दे दे हमें आना चाहिए। सबसे पहले मुझे बताइए बेटा, जब मैं टोटल इनकम को देखूंगा, ये मेरी टोटल इनकम है, इसके बेस पर पता चलेगा कि मुझे सरचार्ज कितना लगाना है। बाकी कुछ मत देखिए आप, ये जो आपको नजर आ रहा है one one two A two सब कुछ छोड़ दीजिए, आप मत देखो कुछ भी, ये कुछ भी नहीं है। सबसे पहले मुझे बताइए, सबसे पहले मुझे बताइए आपकी टोटल इनकम कितनी दिख रही है आपको? हाँ बेटा कितनी दिख रही है तेरे को टोटल इनकम, बोल मेरे साथ।
Four seventy lakh,
470। 470 जैसे आपने देखा आपके दिमाग में क्या चला, रेट कितना होगा?
twenty five percent.
25%। अब जो भी इनकम होगी इस टोटल इनकम में सबको रेट कितना दोगे आप? 25% ही रेट दोगे। गवर्नमेंट ने रूल बना दिया। अब कैसी भी इनकम हो, चाहे सैलरी की हो, चाहे हाउस प्रॉपर्टी की हो, चाहे बिजनेस की हो, चाहे डिविडेंड की हो, चाहे वन वन टू ए सब की हो, फिर गवर्नमेंट ने कहा रुको कि अगर इस टोटल इनकम के अंदर, क्योंकि वैसे सब पे क्या लगने वाला है, सब पे क्या लगने वाला है, 25% टैक्स लगने वाला है। तो गवर्नमेंट ने क्या बोला कि यार ये शेयर मार्केट की इनकम है, इन पे आप 25 मत लो, कितना लो इन पर, मैक्सिमम 15 ही लो। इसका मतलब क्या हो गया कि वैसे तो सब पर 25 ही लगना था, पर स्पेशल इनकम आ गई कौन कौन सी, one one two A, triple one A, और तो इन पर कितना लोगे आप मैक्सिमम। इसीलिए बेटा अब देख, अब जब मैंने जैसे इसको इस पर्दे को साइड में किया तो मैंने देखा कौन कौन सी इनकम है, तो मैं क्या करने जा रहा था, मैं सभी इनकम पर 25 लगाने जा रहा था, सब पे लगा रहा था। गवर्नमेंट ने मेरा हाथ पकड़ लिया कि रुक रुक क्या कर रहा। मैंने कहा सर आपने तो बोला था 25 लगा देना, तो गवर्नमेंट कह रही है नहीं नहीं, अगर one one triple one A आ जाए ना, या वन वन टू ए आ जाए, या फिर क्या आ जाए डिविडेंड की इनकम आ जाए, तो उस पर पूरा मत लगाना, उस पर क्या लगा देना, सिर्फ 15 ही लगाना मैक्सिमम। इसलिए रेट कितना लिया मैंने, 15 लिया। आप इसको इंडिविजुअली नहीं देख सकते बेटा। आप ये देख रहे हैं कि सर सर 80 है, अरे 80 नहीं है, ये 80 किसमें शामिल है, ये 80 पाँच सौ चार सत्तर में शामिल है। तो सरचार्ज रेट किसको देख के लगता है, 470 को देख के लगता है। बात समझ में आई?
Yes sir.
कौन सा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, अगर आपने इक्विटी शेयर को ट्रांसफर किया है तो आपको जो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होता है उस पर आता है ट्रिपल वन ए, पंद्रह परसेंट उस पर टैक्स लगता है। हाँ जी ठीक है। हाँ जी, कोई और किसी को डाउट आ रहा हो, कोई भी स्टूडेंट?
जिसको इस पे डाउट आ रहा हो तो आप पूछ सकते हो मुझसे, क्योंकि मेरा बेसिक वाला जो हिस्सा है, कैलकुलेशन वाला हिस्सा यहाँ पर कंप्लीट हो गया हमारा। अब हम थोड़ा मॉड्यूल की तरफ चल के कुछ बातें करेंगे मॉड्यूल में। वो थ्योरेटिकल है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रेलेवेंस नहीं है बेटा उसका, क्योंकि मैंने क्या बोला, हम नॉलेज भी लेंगे और हमें एग्जाम को भी तो पास करना है। फिर मेरा मकसद क्या है कि आप सभी अच्छे नंबर से पास हो, ये मकसद भी है मेरा। और दूसरा मकसद क्या है कि आपको नॉलेज भी तो होना चाहिए बेटा, नॉलेज भी बहुत जरूरी है। आप किसी इंटरव्यू पैनल तक पहुंचने के लिए आपको डिग्री चाहिए, ये फर्स्ट प्रायोरिटी है। और जब आप इंटरव्यू पैनल तक पहुंच गए हैं उसके बाद में आपका इंटरव्यू जो होगा उसके लिए क्या चाहिए आपको, नॉलेज भी चाहिए, ये सेकंड प्रायोरिटी है। तो पहले हमें क्या चाहिए, डिग्री चाहिए, साथ साथ में नॉलेज भी चाहिए। तो मैंने आपको जितने भी क्वेश्चन बनाए, आप कॉपी बना रहे होंगे उम्मीद कर रहा हूँ, बड़े कॉपी लेके आई, बड़ा मोटी कॉपी लगाना, पतले से काम नहीं चलने वाला, क्योंकि मैं सब कुछ लिखवाऊंगा।
सर
हाँ जी
सर इससे आपने दो क्वेश्चन पहले एक क्वेश्चन और करवाया था।
बिल्कुल, आइए बेटा ऊपर। कौन से वाला, ये वाला थर्टी टू एज वाला,
यस सर, जिसमें 520 लाख वाला है, टोटल इनकम 520 लाख वाला।
520 लाख वाला टोटल इनकम ये रहा, बताओ।
आ, सर इसमें अपने कोई 520 लाख है तो पाँच सौ पाँच करोड़ से ऊपर होगी इनकम, टोटल इनकम।
पांच, बिल्कुल लो, फिर से वही वही कहानी जो मैंने आपको बताई वही करते हैं, आ जाओ। सबसे पहले क्या होगा, ये मत देखो, क्या देखना है खाली आपको 520 लाख। जैसे ही 520 लाख देखा आपने तो इसके ऊपर रेट कितना समझ में आया आपको, 37%। अब आप सभी इनकम पे 37 लगाने चले तो क्या हुआ, आपने इस 520 लाख को खोल के देखा तो इसमें खुला तो क्या नजर आया आपको, आपको नजर आया सर इसमें तो 112A, 111A दोनों इनकम है, और इन दोनों पर मैक्सिमम कितना ले सकते हो आप, सरचार्ज 15%। इसलिए मैंने यहां पर भी 15% लिया और यहां पर भी 15% लिया, दोनों 15% है तो इन पे 15% लगेगा। अब मुझे बताओ बेटा, ये दो 15% वाले थे, इस वजह से कहां पहुंच रहे थे आप, 37 में पहुंच रहे थे। तो मुझे बताओ इसके अलावा कितनी इनकम बच गई, तो इस 520 में से इन दोनों को हटा के देखो बेटा, 80 और 40 को अलग कर दो। अब चेक करें कितना बचा है, सिर्फ 400 बचा, और 400 पे रेट कितना होता है, 25%, तो बाकी पे कितना लग जाएगा, 25%। 112A पे 10% लगता है बेटा। आप क्लासें पूरी देखो ना, उसके बाद बोलना। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, ऑब्वियसली बात 37 होता है। हाँ जी समझ में आया बेटा आपको?
तो इसमें कंफ्यूजन हो रही है कि आपने इसमें बाइफर्केशन क्यों किया, तो टोटल इनकम का ही अपने को इसमें थर्टी सेवन लगाना चाहिए।
लो बेटा कंफ्यूजन को मैं दूर करता हूं। अब मैं कंफ्यूजन के लिए आपको बताता हूं बेटा, आप स्टेप याद कर लो। कैलकुलेशन में कंफ्यूजन हो रही है क्या, या कंसेप्ट में कंफ्यूजन हो रही है?
सर कि आपने इसमें बाइफर्केशन इसमें नहीं किया अपनों ने, बट उसमें अपनों ने 400 करोड़ देखा, ये रीजन समझ नहीं आ रहा।
देखो मैं बताऊं, सुनो सुनो, अगर कोई भी आपकी इनकम है, जैसे मान लो आपके पास 520 लाख की इनकम है, तो इसका मतलब सरचार्ज कितना आ गया, 37%। इसके अंदर आपके पास दो तीन इनकम है और उसमें क्या नहीं है, वन वन टू ए नहीं है, ट्रिपल वन ए नहीं है और डिविडेंड की इनकम नहीं है बेटा, ये नहीं है। तो अब चाहे सैलरी की हो, चाहे बी एंड पी की हो, चाहे one one two long term capital gain की हो, इन सब पर रेट क्या आ जाएगा, 37 ही आ जाएगा, क्योंकि सारी नॉर्मल है। बट गलती से अगर इसके अंदर क्या आ जाए, गलती से इसके अंदर क्या आ जाए कि एक इनकम आ जाए जो कौन सी है, 112 की है, ये इनकम गलती से कहां पे डाल देते हैं बेटा, अपने इसमें डाल देते हैं। तो अब इस केस में क्या होगा, अब इस केस में अब आप चेक करोगे, मान लो ये कितनी है, मान लेते हैं सर ये कितनी है, 50 लाख की है। अब देखा जाए तो ऊपर कितना आ रहा है, 37 आ रहा है, पर इस 50 पे कितना टैक्स आना चाहिए, 15% आना चाहिए। अब इस 50 की वजह से ही तो आप 37 में पहुंचे हैं। सोचिए ना, गवर्नमेंट एक तरफ क्या बोल रही है, ट्रिपल वन ए पर हम कितना लेंगे, 15 लेंगे, तो ये 15 उसमें गया तभी तो आप 37 पे पहुंच गए। तो अब क्या करोगे बेटा, इसको बैलेंस कर दो साइड में। अब बताओ बाकी नॉर्मल की इनकम कितना बैलेंस है, तो आप देखोगे टोटल में बैलेंस कितना बचा सर, 520 माइनस 50, तो ये 500 से नीचे आ गया, तो रेट कितना हो जाएगा, 25%। बिल्कुल सीधा कंसेप्ट है, पता नहीं आपके दिमाग में क्यों नहीं जा रहा। सीधी सी बात है कि 5 करोड़ से ऊपर की इनकम पर क्या लगेगा, 37 लगेगा। कोई कंफ्यूजन नहीं है अगर कोई स्पेशल इनकम नहीं आ रही। अगर स्पेशल इनकम आ गई तो उस पर रेट कितना होगा, मैक्सिमम 15 होगा, और जो स्पेशल इनकम है उसको साइड में करके बाकी बैलेंस देखो, बाकी बैलेंस करके देखो कितना बचा। अगर बाकी बैलेंस आपका 4 करोड़ या फिर 5 करोड़ से ऊपर जा रहा है तो सब पे कितना लगा देना, 37। 4 करोड़ से नीचे आ रहा है, सॉरी 2 से 5 के बीच में आ रहा है तो कितना लगा देना, 25%। 1 से 2 के बीच में आ रहा है तो कितना लगा देना, 15%। और यदि 1 से नीचे आ रहा है तो उस केस में कितना लगेगा, 15 ही लगेगा, क्योंकि 15 तो मेन हो गया ना आपका, बेस हो गया 15 तो। सर सीधी सी बात है, अगर आप 15 करोड़ के, सॉरी 15% के स्लैब में चल रहे हैं तो आपको कोई बाइफिकेशन करने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट क्या बोल रही है, स्पेशल इनकम पर मैक्सिमम कितना ले सकते हो आप, 15 ले सकते हो सरचार्ज, और आप 15 के स्लैब में चल रहे हो तो सब पे कितना लगेगा, 15 ही लगेगा। पता भाई समझ में आई क्या बात?
यस सर, होगा क्लियर।
ठीक है, तो अगर आपको अभी देखो इसकी कैलकुलेशन अभी आपको क्लियर जरूर हुई है, जब मैं आपको आगे जब बड़े हम चैप्टर्स में जाएंगे अभी तो देखो बेसिक भी थोड़ा सा करवाया मैंने आपको, कंसेप्ट तो कंसेप्ट के नाम पे छोटा सा है कि यही देखा होगा आपने, बाकी तो नॉर्मल सीधी सीधी बातें चल रही है।
जब हम आगे बढ़ेंगे क्लासेस के अंदर, जब मैं आपको टैक्स 115 बीएसी के टैक्स बताने सिखाऊंगा, जब मैं आपको पूरे पांच हेड की इनकम करा चुका हूँ, डिडक्शंस वगैरह सब बता चुका हूँ, हम सेट ऑफ के सारे प्रोविजन सीख चुके होंगे, उसके बाद में बताऊंगा बेटा किस तरह से टैक्स फिर से निकलता है, एएमटी क्या होती है। तब इन कंसेप्ट को मैं फिर आपको याद करवाऊंगा, सेम टू सेम। ये जितना कैलकुलेशन हमने किया ना अभी, उस समय हम फिर से करेंगे और यकीन मानो उस समय आपको और ज्यादा क्लैरिटी आएगी। क्यों आएगी? तब तक आप सभी सेक्शंस को पढ़ चुके होंगे। ये सेक्शन 112 ए, ट्रिपल वन, ये सब आपने अच्छी तरह देखे होंगे, इस पे क्वेश्चंस कर लिए होंगे आपने, और क्लैरिटी आएगी। और बेसिक में क्यों पढ़ना जरूरी है? क्योंकि हमारी बुक में दे रखा है, इसलिए पढ़ना जरूरी है बेटा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अब इसके अंदर। अब मैं अपना मॉड्यूल ओपन कर रहा हूं आपके सामने। जिन बच्चों के पास मॉड्यूल है तो, तो मुश्किल ही होगा। मॉड्यूल आपके पास है क्या? मॉड्यूल नहीं है इसमें। अगर आपके पास मॉड्यूल है तो अच्छी बात है, नहीं है तो, तो भी कोई बात नहीं बेटा। आइए अपन अपना मॉड्यूल ओपन करके देखते हैं। आपने इन क्वेश्चंस को कर लिया सभी जो हमारे मॉड्यूल में दे रखे हैं बेटा। कोई डाउट किसी को किसी भी क्वेश्चन में? हाँ भी ऑनलाइन में जितने भी स्टूडेंट मुझे ऑनलाइन में देख रहे हैं, सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, क्या किसी को डाउट है किसी क्वेश्चन में पूछना चाहो तो पूछ सकता है बेटा। नो सर, आप एक चीज नोट कीजिए, मैं कभी भी आपको ये मॉड्यूल वाले क्वेश्चन खुद ही कर दोगे बेटा, जरूरत नहीं पड़ेगी आपको मेरी। आप तो क्लास में बस मेरे वाले क्वेश्चन अगर आप कर लो तो मॉड्यूल के तो वैसे ही हो जाएंगे, ठीक है ना। नो सर, चलिए भाई बढ़ते हैं आगे। अब आपको लेके चलता हूं बिल्कुल शुरुआत में, जहां से हमारा मॉड्यूल स्टार्ट हो रहा है। ये चैप्टर जहां से स्टार्ट होता है वहां पर चलते हैं बेटा। सबसे पहली बात कि टैक्स क्यों लगाया जाता है, तो पहली बात है बेटा, गवर्नमेंट का रेवेन्यू का प्राइमरी सोर्स होता है टैक्स। जिस सोसाइटी में आप रहते हैं उस सोसाइटी के लिए आप जो पे करते हैं वो क्या है बेटा, वो टैक्स है। हमारे परिवार में हमारा जो मुखिया है वो क्या करता है, कमा के लाता है, और बाकी सब लोग क्या करते हैं, उसको यूज करते हैं। तो जो हमें वो दे रहे हैं वो सब क्या है, टैक्स है बेटा। क्योंकि एक आदमी क्या करेगा, कमाएगा, और दूसरा आदमी क्या करेगा, उसको यूज करेगा। टैक्स कोई आज की प्रथा नहीं है बेटा। ये मत सोचिए टैक्स अब मॉडर्न जमाने में, पुराने जमाने में आदिकाल की बात करता हूं, जिस समय लोग आदिवासी लोग हुआ करते थे, एक दूसरे के राज्य पर हमला कर दिया करते थे, पत्ते पहन के घूमते थे, समझ रहे हो आप, उस जमाने से ही टैक्स है। सोचिए एक आदमी, मैं पढ़ा सकता हूं बेटा, मैं हथियार नहीं चला सकता, मुझे नहीं आता चलाना। हर एक आदमी का अपना अपना काम है, कोई मकान बना सकता है, कोई सॉफ्टवेयर बना सकता है, कोई कोई स्टूडेंट का भविष्य बना सकता है, सबका अपना अपना काम है। कोई बंदूक चला सकता है। तो मुझे बताओ बेटा, सब काम क्या मैं कर सकता हूं क्या नहीं? इसलिए क्या हुआ, उस जमाने में लोगों ने क्या किया कि देखो अगर हम लड़ते रहेंगे तो खाएंगे क्या, क्योंकि खाने के लिए हमें धान भी चाहिए, हमें शिकार भी करना पड़ेगा। यदि मैंने शिकार किया, दूसरा आके मुझे मार के ले गया, तो ऐसे तो कभी हम जी नहीं पाएंगे। तो कुछ लोग इकट्ठे हुए, उन्होंने कहा एक काम करते हैं कि दस लोग तो क्या करेंगे, खेती बाड़ी करेंगे, पैसा कमाएंगे, मतलब धान उगाएंगे, उस समय धान तो हुआ करता था। और ये चार लोग क्या करेंगे, इनकी रक्षा करेंगे। अब जो चार लोग इसकी रक्षा करेंगे, मुझे बताओ बेटा, क्या उनके, उनको भी तो चाहिए ना खाने के लिए, क्योंकि वो तो सिर्फ रक्षा कर रहे हैं। तो जो लोग कमा रहे हैं वो क्या करेंगे, अपने हिस्से का कुछ निकाल के किनको देंगे, उनको देंगे। अब मुझे बताओ बेटा क्यों दे रहे हैं वो? ताकि वो अपना जो काम कर रहे हैं वो आराम से बिना डरे कर सके। ये तुम्हारे साथ हो रहा है। आज हम यहाँ jaipur में बैठे आराम से पढ़ाई कर रहे हैं, हमें डर नहीं है कि कोई चाइना कोई पाकिस्तान हम पे कोई मिसाइल ना गिर दे। क्यों डर नहीं है? क्योंकि आर्मी खड़ी है बेटा बॉर्डर के ऊपर। अरे क्या फ्री में खड़ी है क्या? नहीं सर, हम उसके लिए क्या कर रहे हैं, पे कर रहे हैं। हम क्या करते हैं, टैक्स का पेमेंट करते हैं ताकि क्या हो सके, हमारी सुरक्षा हो सके। तो गवर्नमेंट के रेवेन्यू का प्राइमरी सोर्स क्या होता है? टैक्स का पैसा, जिससे गवर्नमेंट क्या करती है, रूलिंग करती है। देखो क्या लिखा, a welfare state, the government take primary responsibility of the welfare of citizen as the matter the health, education, employment, infrastructure, social security और अदर डेवलपमेंट नीड्स। गवर्नमेंट को ये सब करना पड़ेगा। तो उसके लिए गवर्नमेंट क्या करेगी बेटा? तो गवर्नमेंट को उसके लिए क्या चाहिए बेटा? रेवेन्यू चाहिए। And the taxation is the primary source of revenue of government for incurring such public welfare expenditure. In other word, the government taking the taxation from public through the one और दूसरे एंड से क्या करेगी बेटा, उसी पैसे को पब्लिक पर खर्च कर देगी। एक हाथ से गवर्नमेंट मुझसे पैसा लेगी टैक्स का और दूसरे हाथ से मेरे पर क्या कर देगी, फैसिलिटी के रूप में खर्च कर देगी। आज इतने बड़े बड़े हाईवे हमें मिलते हैं, हॉस्पिटल्स के अंदर इलाज हो रहे हैं, फ्री में वैक्सीन लग रही है हमारे। तो ये पैसा कहाँ से आता है गवर्नमेंट के पास? हमारे टैक्स का पैसा है जो घूम फिर के वापस हम पर ही खर्च हो जाता है। बात समझ में आ रही है आपको ये? तो अभी हम बात करें तो इस पहले पैराग्राफ में कोई काम की चीज नहीं है, बस इतनी सी चीज है बेटा। अगर आपके पास मॉड्यूल अभी है नहीं, जब होगा तो आप लिख लेना उसमें कि सर टैक्स का मतलब क्या होता है। टैक्स इक्वल टू करेंगे हम cost of living in society. जिस सोसाइटी में आप रहते हैं उस सोसाइटी के लिए जो आपने खर्च किया उसे हम क्या कह देंगे, टैक्स कह देंगे। ठीक है, टैक्स बच्चों आपके दो टाइप के होते हैं, एक होता है डायरेक्ट टैक्स और एक होता है क्या, इनडायरेक्ट टैक्स। डायरेक्ट टैक्स कौन सा टैक्स है बेटा? जो इनकम पे लगता है, जिस पर्सन ने अर्न किया है वही पर्सन क्या कर रहा है, डायरेक्टली पेड टू गवर्नमेंट, उसे हम क्या कह देंगे, डायरेक्ट टैक्स। और इनडायरेक्ट टैक्स कौन सा है, जो सर्विसेज और गुड्स पर लगेगा।
बिल्कुल बेटा, लगान मूवी में जो लगान लगता है वो भी टैक्स ही हुआ है, क्योंकि किसान तो क्या दे पाएगा। लगान सिर्फ खेती पे नहीं लगता था, बिजनेस पे भी लगा करता था। उस जमाने उसमें लगान बोला करते थे, आजकल उसे क्या बोल दिया गया है, टैक्स। लंदन में इसको रेट बोलते हैं, इंडिया में टैक्स बोलते हैं, लंदन में वो लोग रेट बोलते हैं। एक ही बात है, हमारे हिस्से का, हमारी इनकम का कुछ हिस्सा निकाल के किसी दूसरे को देना ताकि हम क्या कर पाएं, आराम से रह सकें, तो उसे हम क्या कह देंगे, टैक्स कह देंगे। तो डायरेक्ट टैक्स इंसिडेंस किस पे होता है बेटा, इनकम पे होता है, उसी पर्सन पे होता है जिसने इनकम को कमाई है। इनडायरेक्ट टैक्स किस पे लगेगा आपका, गुड्स और सर्विसेज के ऊपर लगेगा। तो डेफिनेशन यहाँ पर बता रखी है आपको। लेविड होगा इनकम पे, एग्जांपल दे रखा है इनकम टैक्स। ये नेचर क्या है इसका, प्रोग्रेसिव। इसका नेचर क्या है बेटा, रिग्रेसिव नेचर है। सर प्रोग्रेसिव और अग्रेसिव में क्या डिफरेंस है? देखिए बेटा, आप जितना ज्यादा पैसा कमाओगे आपको उतना ज्यादा टैक्स देना पड़ेगा। ये हमने कैलकुलेट भी करके देख लिया। सोचिए अगर आपने 2,50,000 तक इनकम कमाई है तो टैक्स का रेट क्या आपका, जीरो। अगर आपने 25 लाख की इनकम कमाई है, टैक्स कितना हो जाएगा आपका, 30%। अगर आप 25 करोड़ की इनकम कमाते हैं तो टैक्स 30% प्लस सरचार्ज 37% प्लस 4% क्या आएगा आपका, सेस आएगा। मतलब 42 पॉइंट कितना हो गया बेटा ये, 30 प्लस 37% प्लस 4%, 42.744। ये है टैक्स रेट, मैक्सिमम इंडिया का टैक्स रेट। एक पर्सन जो 5 करोड़ से ऊपर इनकम कमाता है उसको 42.744% से क्या देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। सर इतना भारी भरकम टैक्स, बेटा इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है, जो डेवलपिंग कंट्रीज होती है वहां पर टैक्स रेट क्या होते हैं, ज्यादा ही होते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट को क्या करना होता है, डेवलपमेंट करना होता है, इसलिए गवर्नमेंट ज्यादा टैक्स लेती है। और ये भारी भरकम है तभी तो फायदा है बेटा, तभी तो प्रोफेशनल को लोग पूछेंगे। अगर ये भारी भरकम नहीं होगा तो हम लोगों को कौन पूछेगा, समझ आ रहा है? सो कैलकुलेट करना आना चाहिए, कोई गलत ना हो जाए, इसलिए हमारी मार्केट में पहचान होगी। इनडायरेक्ट टैक्स क्या है बेटा आपका, रिग्रेसिव नेचर का टैक्स है। रिग्रेसिव का मतलब क्या हो गया, आप चाहे कितने भी अमीर हो चाहे आप कितने भी गरीब हो, आपको एक जैसा ही टैक्स देना पड़ेगा। मुझे बताओ बेटा, एक चिप्स का पैकेट मैंने परचेज करके खाया है, उसमें मान लेते हैं 20 रुपए का चिप्स है, वो 20 रुपए का चिप्स है बेटा, और उसमें 4 रुपए का टैक्स है। इसका मतलब 20 रुपए के चिप्स में कितना टैक्स है, 4 रुपए का। मैंने खाया तो मैंने कितना टैक्स गवर्नमेंट को दिया, 4 रुपए का। सलमान खान ने खाया तो भी कितना दिया, 4 रुपए का। अब कितना भी अमीर हो चाहे कितना भी गरीब हो, क्या फर्क पड़ेगा, टैक्स का रेट सब में क्या रहेगा, सेम। इसलिए क्या ये रिग्रेसिव इन नेचर है।
That is all person, all person bear equal tax on the goods और services consumed by them irrespective of ability. आप क्या है उससे फर्क नहीं पड़ेगा, कितने अमीर कितने गरीब उससे फर्क नहीं पड़ेगा। जिस पर एक बार टैक्स रेट फिक्स कर दिया गया है उस पर वही टैक्स रेट रहेगा। बोलिए बात समझ में आई? अरे बोलो ना। आगे बढ़ते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी ऑफ टैक्सेस। देखो बेटा, इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो अलग-अलग आर्टिकल्स में डिवाइडेड है। हमारे देश का जो संविधान है बच्चों वो अलग-अलग आर्टिकल्स में डिवाइडेड है। इनकम टैक्स एक्ट 1961 में आया था बच्चों, मतलब बनाया गया था, और 1962 से क्या हो गया, लागू हो गया पूरे भारत पर, इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर। उससे पहले ब्रिटिश गवर्नमेंट का लॉ चला करता था हमारे देश पर। मैं ये नहीं कह रहा इनकम टैक्स नहीं लगता था, लगता था, पर ब्रिटिश गवर्नमेंट का जैसा था वैसे सिस्टम चले जा रहा था। अब इंडिया ने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया अपना। ये जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन होता है वो अलग-अलग आर्टिकल्स में डिवाइडेड है। देखिए, अगर आप इंडियन की पब्लिक से टैक्स लेना चाहते हैं तो कम से कम कुछ लॉ तो बनाओ, बिना लॉ बनाए कैसे टैक्स ले लेंगे हम? तो हुआ क्या, उस आर्टिकल में एक, उस कॉन्स्टिट्यूशन में एक आर्टिकल इंट्रोड्यूस करवाया गया, आर्टिकल नंबर 265। ये आर्टिकल क्या बोलता है कि भारत की जनता से आप तभी टैक्स ले पाओगे जब तक उस पर क्या ना बना दो, आप कानून ना बना दो, लॉ ना बना दो। अब लॉ कैसे बनता है सर? सबसे पहले बिल बनता है। बिल क्या होता है? अपर हाउस लोअर हाउस दोनों में पास होता है। अपर हाउस का मतलब क्या हो गया? राज्यसभा। लोअर हाउस का मतलब क्या हो गया? लोकसभा। वहां से पास होगा और पास होने के बाद में क्या होगा बेटा? प्रेसिडेंट उस पर साइन करेगा तो वो क्या बन जाएगा? लॉ बन जाएगा। बात समझ में आ रही है आपको? तो जब तक आप लॉ नहीं बनाओगे तब तक क्या नहीं कर सकते, भारत के लोगों से टैक्स नहीं ले सकते। ये बात कहां लिखी थी? आर्टिकल नंबर 265 में लिखी गई। The constitution of lay down no tax shall be levied और collected except by authority of law. जब तक क्या ना बन जाए, लॉ ना बन जाए, तब तक क्या नहीं कलेक्ट कर सकते आप, टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकते। It mean the tax the propose to be the levied must be within the legislature competence of the legislature imposing of the tax. तो जब तक आप उसका लेजिस्लेचर ना बना दे, कुछ रूल ना बना दे, कुछ नियम ना बना लो, तब तक क्या नहीं कर सकते आप, टैक्स ले नहीं सकते। ये बात कहां लिखी गई थी बेटा? ये बात लिखी गई थी आर्टिकल नंबर किसके अंदर? 265।
265 तो इतनी बोल रहा है कि भाई इंडिया की पब्लिक से टैक्स लेना है ना, तो पहले क्या बनाना, कानून बनाना, उसके बाद में टैक्स लेना। अभी आपने देखा होगा एक कानून बना है बेटा जीएसटी का। क्या जीएसटी पहले था क्या इंडिया में? सर ये फर्स्ट जुलाई 2017 से इंडिया में आया है, मतलब जीएसटी कोई पुराना नहीं है, ये न्यू बॉर्न बेबी है बेटा, तीन चार साल पहले ही जन्म हुआ है इसका। तो इसका मतलब क्या, 1961 के अंदर जब हमारा एक्ट बन रहा था या 1950 के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था भारत का, तो उनको पता था कि जीएसटी आने वाला 2017 में? नहीं सर, उनको ये पता था कि फ्यूचर में क्या होने वाला हमें नहीं पता, पर जो भी होगा वो सही होना चाहिए। उसके लिए क्या बोला कि जो भी करना है आपको, आप इंडिया के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हो, तो जो करना है पहले क्या करना आप, उसके लिए क्या बनाना, लो बनाना। बिना लो बनाए आप क्या नहीं कर सकते, इंडिया के लोगों से टैक्स नहीं ले सकते। तो उन्होंने क्या किया, जीएसटी का लो पास किया, क्या बिल्कुल लो पास हुआ बेटा। पहले बिल बना, राज्यसभा लोकसभा दोनों में पास हुआ, उसके बाद में एक सौ एकवां अमेंडमेंट हुआ जीएसटी के अंदर, तब जाके क्या हुआ है, जीएसटी आपके एप्लीकेबल हुआ है, ठीक है। अब इसके बाद में आर्टिकल नंबर 246 था बेटा, जिसमें एक शेड्यूल है, शेड्यूल नंबर 7। इस ये शेड्यूल बताता है कि कौन सी गवर्नमेंट लॉ बनाएगी। भाई टैक्स तो गवर्नमेंट वसूलेगी ना, तो कौन सी गवर्नमेंट वसूलेगी, तो इस शेड्यूल के अंदर लिस्टें दी गई। ये तीन लिस्ट है बेटा इसके अंदर। पहली लिस्ट कौन सी है, यूनियन लिस्ट, दूसरी कौन सी है स्टेट, और तीसरी कौन सी है कंकरेंट लिस्ट। यूनियन का मतलब हो गया बेटा सेंट्रल गवर्नमेंट। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है किसी पर्टिकुलर लॉ बनाने का। सोचिए बेटा, तीन गवर्नमेंट, दो गवर्नमेंट चलते हैं हमारे देश में, या तो स्टेट गवर्नमेंट है या फिर क्या है सेंट्रल गवर्नमेंट। सेंट्रल गवर्नमेंट का मतलब क्या हो गया, मोदी जी। तो स्टेट गवर्नमेंट का मतलब अगर राजस्थान की हम बात करें तो क्या है, गहलोत जी, अशोक गहलोत राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं, तो गहलोत सरकार हो गई। और अगर दिल्ली की बात करूं तो अरविंद केजरीवाल जी क्या हो गए हमारे, ठीक है। तो इस केस के अंदर क्या होगा, अगर कोई कानून गहलोत जी को बनाना है, अरविंद केजरीवाल को बनाना है, तो वो क्या करेंगे, वो स्टेट लिस्ट में क्या बनाएंगे, कानून बनाएंगे, क्योंकि वो क्या है, स्टेट है। और किसी कानून को बनाना है किसको, किसी लॉ को बनाना है कौन, सेंट्रल गवर्नमेंट। मोदी जी बनाएंगे तो किसमें बनाएंगे बेटा, यूनियन लिस्ट में बनाएंगे। और जहां पर दोनों गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और union government, sorry central government, दोनों मिलकर कोई कानून बनाएंगे, उसे क्या बोलेंगे हम, कॉन्करेंट लिस्ट बोलते हैं। देखो क्या लिखा, only central government has power to legislation for the subject matter the cover in this list. Only state government power to legislature on subject or matter cover in this list. The both center and state government can pass the legislation of the subject matter. बेटा इनकम टैक्स की हम बात करें तो वो एंट्री नंबर 82 में लिखा गया है। और बताओ इनकम टैक्स किस में लिखा गया है, यूनियन लिस्ट में लिखा गया। इसका मतलब क्या हो गया कि जो भी इनकम टैक्स आप पे करते हो वो किसके पास जाता है, मोदी सरकार के पास जाता है। पूरा पैसा किसकी जेब में है, मोदी जी की जेब में है।
Tax on income other than agriculture income. और एग्रीकल्चर इनकम पे एंट्री कौन सी है? 46 है। और एग्रीकल्चर इनकम कौन वसूलता है बेटा? स्टेट गवर्नमेंट वसूलती है। क्या आपको ये बात समझ में आ रही है क्या? ये क्लासों में स्टार्टिंग में नहीं पढ़ाना चाहता था मैं, ये कॉन्स्टिट्यूशनल पावर है बेटा। स्टार्टिंग में अगर इनको बताता तो शायद आप बोर हो जाते, पता नहीं क्या चल रहा है यार, इसलिए लास्ट में देखते हैं, बीच बीच में देखते हैं, इंपॉर्टेंट नहीं है इतना, ठीक है। एमसीक्यू लेवल पे आएगा, इसमें क्या क्या एमसीक्यू लेवल पे आ सकता है। अभी आपके पास किताबें आई नहीं ना बेटा, तो लिखो मेरे साथ साथ लिखो। लिखो सबसे पहली चीज जो बोलूँ वो लिखना आपको। सामने देखो इधर, पहला वर्ड ये लिखो, कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी ऑफ टैक्सेस। देखो कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी ऑफ टैक्सेस, इसको लिखने के बाद में आप इसके नीचे दो आर्टिकल के नंबर लिखेंगे कुछ इस तरह से। एक आर्टिकल है आपका, आर्टिकल नंबर कौन सा है, 265 है, और दूसरा आर्टिकल कौन सा है बेटा, 246। 265 क्या कहता है बेटा, बताओ क्या कहता है? No tax, no tax shall be levied, levied मतलब लगाना बेटा, shall be levied except, except by authority of law. ठीक है, तो आर्टिकल नंबर 265 क्या बोलेगा? No tax shall be levied except by authority of law. और आर्टिकल नंबर 246 नहीं दिखाई दे रहा क्या? तो मैं इसको हटा देता हूं। आर्टिकल नंबर 246 क्या है? इसके अंदर बच्चों, इसके अंदर क्या होगा आपका? शेड्यूल 7। इस शेड्यूल 7 में तीन लिस्टें हैं बेटा। लिस्ट होती है, पहली होती है लिस्ट नंबर 1। वैसे बता दूं आपको, इसे लिस्ट नंबर 1 बोलते हैं, इसे लिस्ट नंबर 2 बोलते हैं, और इसे हम क्या बोलते हैं, लिस्ट नंबर 3 बोलते हैं। ठीक है, तो लिस्ट नंबर 1 जो आपका है वो है यूनियन लिस्ट। लिस्ट नंबर 2 है जो, वो क्या है बेटा आपकी, स्टेट लिस्ट।
और लिस्ट नंबर थ्री जो आपकी है उसे हम क्या कहेंगे? Concurrent list. कॉन्करेंट का मतलब क्या हो गया? दो गवर्नमेंट मिलकर लॉ बनाएगी। यूनियन लिस्ट का मतलब क्या होगा बेटा? पावर किसके पास है? पावर टू मेक लॉ किसके पास है? Central government. स्टेट लिस्ट में क्या है बेटा? पावर टू मेक लॉ किसके पास है? बोलिए भाई, स्टेट गवर्नमेंट। और कंकरेंट में क्या होगा? पावर किसके पास रहेगी? दोनों के पास, both state government plus central government. Example लिखिए आप, जितना लिखा दिया बस उतना ही है बेटा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसे बाहर नहीं मिलने वाला आपको, ठीक है। पर मैं थोड़ा सा एग्जाम्पल लिखवाने के लिए कलर चेंज कर लेता हूँ। इसका लिखिए इनकम टैक्स, ठीक है। इसमें लिखिए आप बेटा, इसमें लिखना आप क्या, agriculture tax on agriculture tax on agriculture income. Sir agriculture income पर भी टैक्स लगता है, हमने तो सुना एग्रीकल्चर इनकम एग्जेम्प्ट होती है। हाँ बेटा, एग्रीकल्चर इनकम एग्जेम्प्ट होती है सेक्शन टेन वन में, और जब एग्रीकल्चर इनकम पर टैक्स की कैलकुलेशन एक बार टैक्स लगाने के लिए यूज करते हैं हम, मतलब इनडायरेक्टली टैक्स लगेगा एग्रीकल्चर इनकम पे, डायरेक्ट टैक्स नहीं लगाती गवर्नमेंट, ठीक है। तो आपको ये इतना ही याद रखना है। और याद रखना बेटा एंट्री नंबर कौन सा बेटा इनकम टैक्स का, एंट्री नंबर 82, ये एंट्री 82 है और इसका एंट्री 46 है, इसकी एंट्री 46 है। बस इन एंट्रीज को देख लेना बस आप थोड़ा सा। तो ये चीज है बस एमसीक्यू लेवल पे, आप मत सोचिए कि आपको लगता हो कि एग्जाम में पूछेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है बेटा कि आपसे पूछेगा स्टेट या फिर डिस्कस कौन सा वैलिडिटी ऑफ लॉ, नहीं बेटा ऐसा कुछ नहीं है। बस आपसे एमसीक्यू में पूछ सकता है तो क्या क्या पूछ सकता है उसके लिए पहले बता दूं बेटा मैं, ये चीजें बस पूछ सक, पूछा जा सकता है। तो ये एंट्री नंबर क्या है? देखो पहले क्या होगा, कॉन्स्टिट्यूशन होगा, जो हमारा भारत का संविधान है वो आर्टिकल्स में डिवाइडेड है, अलग अलग आर्टिकल्स बने हुए हैं। जैसे आर्टिकल नंबर 370 के बारे में सुना होगा, वो हटा दिया गया है। इन आर्टिकल्स में क्या होते हैं बच्चों, इन आर्टिकल्स में शेड्यूल्स होते हैं, शेड्यूल 1, शेड्यूल 2, शेड्यूल 3, शेड्यूल 4। इन शेड्यूल्स में क्या होगा, लिस्टें होंगी, लिस्ट 1, लिस्ट 2, लिस्ट 3। इन लिस्टों में क्या होगी, एंट्री होंगी, और इन एंट्रीज में क्या लिखा जाएगा, सेक्शंस लिखे जाएंगे, और इन सेक्शंस में क्या होगा, लो होगा।
पढ़ने का एक तरीका है बेटा, जैसे आपके पास डिक्शनरी है, डिक्शनरी में कोई वर्ड आप सर्च कर रहे हो तो आपको मान लीजिए कोई वर्ड सर्च करना है, आपको यही वर्ड सर्च करना है कि आपको आर्टिकल का मतलब सर्च करना है, तो पहले आप ए पे जाओगे, फिर आप आर पे जाओगे, फिर उसके बाद में आप टी पर जाओगे। तो इसका मतलब क्या हो गया, आर्ट पे गए, उसके बाद वहां से ढूंढोगे कि यहाँ पर इस वर्ड का मतलब क्या है। वैसे ही बेटा हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना हुआ है, पहले क्या है कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल्स में डिवाइडेड, आर्टिकल्स में क्या लिखे गए हैं, शेड्यूल्स हैं, शेड्यूल्स में क्या है, लिस्टें हैं, लिस्टों में क्या है बच्चों, एंट्रीज, और एंट्रीज में क्या लिखा गया है, सेक्शंस लिखे गए हैं, और सेक्शंस में क्या हमारे लो बना हुआ है। तो एंट्री नंबर 82 में क्या है बच्चों, इनकम टैक्स एक्ट लिखा गया है। और ज्यादा डिटेल में याद करने की जरूरत नहीं है, बस यही है बेटा जो एमसीक्यू में आपसे पूछ सकते हैं इस एंट्री का नंबर। हाँ नहीं, वो वो आर्टिकल नंबर 246 में नहीं बने हैं बेटा, वो दूसरे आर्टिकल्स में बने हैं। आर्टिकल नंबर 246 किसकी बात करता है बेटा, रेवेन्यू की बात करता है, जहां गवर्नमेंट को रेवेन्यू वसूलना होता है। वो लो रेवेन्यू के लिए थोड़ी था, वो तो फार्मर कैसे काम करेंगे उसके लिए था। गवर्नमेंट टैक्स थोड़ी ले रही थी उनसे, गवर्नमेंट तो कह रही थी अब जो मंडियां हैं वो भी क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली फार्मर से सामान परचेज कर सकती है। और फार्मर को इसी से तकलीफ थी कि मैं डायरेक्टली किसको नहीं बेचूंगा, मैं डायरेक्टली किसको नहीं बेचने वाला, जो भी लोग जो बड़े बड़े जो व्यापारी उनको नहीं बेचूंगा। उनको डर लग रहा है कि कल को वो कर्टल बना ले अपना तो हमारा प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, सस्ता हो जाएगा। उनकी मानना था बेटा। और सिर्फ और सिर्फ कौन से पंजाब के लोगों को ही ये दिक्कत थी, बाकी पूरे देश में किसी को तकलीफ नहीं थी। सोचिए बेटा, हम भी किसान हैं, बता दूं आपको, हम भी खेती बाड़ी करते हैं भाई, हम भी किसान हैं। अब सोचिए मुझे मंडी में सामान बेचना है, मुझे मेरी मजबूरी थी, मुझे मंडी में ही बेचना पड़ता था। मंडी में जितने भी लोग जो आड़ती जिनको बोलते हैं, जो लोग हमसे परचेज करते थे, वो आगे गवर्नमेंट को बेचते थे या इन प्राइवेट पार्टीज को बेचते थे। वो प्राइवेट पार्टीज क्या करती, किसान से नहीं इन लोगों से परचेज करते, तो बीच में वो अपना प्रॉफिट कमाते। गवर्नमेंट ने क्या बोला कि इन बीच वालों को हटाओ, किसान डायरेक्ट कहां जा सकता है। तो गवर्नमेंट ने इसके लिए, पर इनका ये मानना था कि डायरेक्ट जाएगा तो वो जो लोग हैं वो किसान से परचेज करने लगेंगे तो किसान को दबा लेंगे, प्राइस कम कर देंगे किसान का, ऐसा उनका मानना था। मंडी रहेगी तो किसान बचा रहेगा, ये उन लोगों का मानना था। क्योंकि बेटा हमारा जो पंजाब है वो ज़्यादा बड़ा स्टेट है जहाँ पर बहुत अच्छी फसलें होती है, इसलिए से वहाँ के किसानों ने तकलीफ हुई। क्या हुआ क्यों नहीं हुआ, गलत है सही, उस पर मैं बात नहीं करता बेटा, उस पर बात मुझे करना भी नहीं है। तो ये जो किसानों ने लो बनाया था गवर्नमेंट ने, वो इस आर्टिकल में नहीं बनाया। इस आर्टिकल में क्या बनता है, रेवेन्यू बनता है। जैसे जीएसटी की बात करें वो इसी आर्टिकल में बना हुआ है। जब भी गवर्नमेंट कुछ कलेक्ट करेगी आपसे तो वो किस में बनेगा, इसी आर्टिकल में लो बनेगा। वो बहुत सारे आर्टिकल है भाई, कॉन्स्टिट्यूशन बहुत बड़ा है हमारा। हम जब छोटे छोटे बच्चे हुआ करते तो याद करो बेटा, स्कूल में पढ़ाया जाता था वो आर्टिकल नंबर 1।
हमारे जो आ, क्या बोलते हैं प्रिंसिपल्स क्या क्या है, हमारे राइट्स क्या हैं। अरे पढ़ा ना आप लोगों ने सेवन्थ सिक्स क्लास में, राइट्स हमारे ह्यूमंस राइट्स क्या होते हैं, वो आर्टिकल वन में लिखे गए हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही बच्चों इस चैप्टर के अंदर, और अब मिलेंगे अब अगले चैप्टर के साथ, नए चैप्टर के साथ में। ये चैप्टर मैंने यहाँ कंप्लीट किया, थोड़ा बहुत इसमें थ्योरेटिकल और बचा है, जब आगे बढ़ते जाएंगे तो उसको क्लियर करते चले जाएंगे, ठीक है। अब हम नए चैप्टर के साथ जुड़ेंगे, अगला चैप्टर पढ़ेंगे हम, कौन सा चैप्टर होगा वो कल दिखाएंगे आपको। तो आज के लिए इतना ही, बाय बच्चों। वो आपके पास मैसेज आ जाएगा, ऑफ है या नहीं है उसका मैसेज आपके पास आ जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल।